नमस्कार किसान साथियों, आपके अपने यूट्यूब चैनल नंदीग्राम में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको कृषि से संबंधित सभी नई जानकारी और सही जानकारी दी जाती है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देश में लगातार प्याज का रेट गिरते जा रहे हैं, जिसके चलते किसानों को अपना लागत तक निकाल पाना मुश्किल हो गया है। इसलिए अब किसान ग्रीष्मकालीन प्याज को स्टोर करने पर ध्यान दे रहे हैं। जानेंगे पूरी रिपोर्ट इस वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। देश में प्याज उत्पादक किसानों की समस्या बढ़ते ही जा रही है। लगातार प्याज के दाम गिरते जा रहे हैं। इसके चलते अब किसान प्याज के भंडार की ओर ध्यान दे रहे हैं। किसानों का कहना है कि बेमौसम बारिश में खरीफ के प्याज को बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ था, जिसके बाद हम किसानों ने सोचा कि गर्मी के प्याज की खेती कर नुकसान की भरपाई कर लेंगे। हमें फरवरी तक प्याज का अच्छा रेट मिल रहा था, लेकिन अब खरीफ और गर्मी के प्याज की आवक बढ़ने से दाम एकदम गिर गए हैं। लेकिन अब किसान इतने कम भाव में प्याज बेचना नहीं चाहते हैं। किसानों का कहना है कि इस समय हमारी लागत तक निकल नहीं पा रही है। हालत ये हो गई है कि कुछ किसान अपने प्याज की फसल को खेतों में ही नष्ट कर रहे हैं। वहीं अब किसान प्याज का भंडार पर जोर दे रहे हैं। प्याज के गिरते दाम। इस समय प्याज बाजार में प्रवेश करने के साथ ही कीमतों में भारी गिरावट शुरू हो गई थी। फरवरी में प्याज तीन हज़ार रुपये से पैंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के बीच चल रहा था। जो प्याज पैंतीस सौ रुपये से ऊपर था, वह अब सीधे तीन सौ से चार सौ रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। इतने कम भाव में किसान अपनी लागत भी नहीं निकाल पा रहे हैं, इसलिए किसान अब कम भाव में बेचने की झंझट से सीधे भंडारण पर ध्यान दे रहे हैं। वहीं अन्य क्षेत्रों में किसानों के पास प्याज बेचने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि सभी किसानों के पास स्टॉक करने की सुविधा नहीं है।
बेमौसम बारिश में प्याज के उत्पादन में आई थी कमी। खरीफ प्याज भारी बारिश और बेमौसम बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हो गए थे। नतीजतन लाल प्याज की रिकॉर्ड कीमत मिली थी। खरीफ सीजन में हुए नुकसान की भरपाई के लिए किसान गर्मी में प्याज की खेती पर ध्यान दे। हालाँकि खरीफ सीजन के साथ साथ रबी सीजन में भी बारिश के कारण प्याज के उत्पादन में गिरावट आई है, लेकिन ज़्यादा करके मांग में कमी के कारण प्याज की कीमतों में कमी देखी जा रही है। इसलिए किसान अब सीधे प्याज भंडार पर ध्यान दे रहे हैं। भविष्य में रेट बढ़ते ही किसान ने इसे बेचने का फैसला किया है। प्याज का सही तरीके से भंडारण करना ज़रूरी। अगर प्याज ठीक से संग्रहित नहीं करते हैं तो यह 45 से 60 प्रतिशत तक की क्षति का कारण बन सकता है। जैसे रखे रखे प्याज का वजन घटना, प्याज के सड़ने और अंकुरित होने के कारण पूरी तरह खराब हो सकते हैं।
इसलिए प्याज के नुकसान को कम करने के लिए प्याज को ठीक से संग्रहित करने की आवश्यकता होती है। कृषि विशेषज्ञों का कहना है कि प्याज भंडार से नुकसान तो पूरी तरह खत्म नहीं होगा, लेकिन सही तरीके से स्टोर किया जाए तो यह नुकसान 15 से 20 फीसदी तक ज़रूर कम करेगा। इसलिए क्योंकि प्याज चार से पाँच महीने तक अच्छी स्थिति में रह सकता है। किसान साथियों, इसी प्रकार जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।